हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास सेवन्थ के मैथमेटिक्स के फोर्थ चैप्टर रेशनल नंबर के बारे में पढ़ेंगे। तो रेशनल नंबर क्या है? रेशनल नंबर फ्रैक्शन की तरह ही, रेशनल नंबर जो है फ्रैक्शन की तरह ही होता है, लेकिन फ्रैक्शन में हम लोग क्या देखते हैं? फ्रैक्शन में मेरा रेशनल नंबर क्या है? मेरा फ्रैक्शन की तरह ही होता है, जैसे p by Q इसका और या a by B। यहाँ पर p या a मेरा क्या हुआ? न्यूमरेटर, q या b मेरा डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर को हम लोग n से डिनोट करते हैं और डिनोमिनेटर को d से। लेकिन फ्रैक्शन में क्या होता है मेरा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर मेरा दोनों नेचुरल नंबर्स होते हैं, यानी कि दोनों पॉजिटिव में होते हैं। लेकिन रेशनल नंबर में हमारे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इंटीजर्स होते हैं, यानी ये दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर ये दोनों या पॉजिटिव हो सकते हैं या दोनों नेगेटिव हो सकते हैं, या एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। इस तरह से हम लोग रेशनल नंबर के डेफिनेशन की ओर बढ़ सकते हैं। तो क्या है रेशनल नंबर का definition? The number of the form P by Q, क्या है? The number of the form P by Q where P and Q are integers and Q is not equal to zero is called rational number. तो इसका हम लोग <clears throat> रेशनल नंबर्स का एग्जाम्पल क्या हो गया? टू बाई फाइव, ये दोनों मेरे प्लस में है, minus five by minus eight ये दोनों मेरे नेगेटिव में है, और एक पॉजिटिव एक नेगेटिव और positive, minus two by seven ये है पहला मेरा न्यूमरेटर जो हुआ पॉजिटिव में, डिनोमिनेटर मेरा नेगेटिव में, एट बाई माइनस नाइन और जीरो बाई वन और टू बाई वन। यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग अगर देखते हैं सिर्फ टू लेते हैं तो टू के नीचे हम लोग इसको डिनोमिनेटर में वन मान सकते हैं। ये मेरे हुए रेशनल नंबर के एग्जाम्पल। अब हम लोग इसके एक्सरसाइज में आते हैं। अब हम लोग इसके एक्सरसाइज में आते हैं। इसका क्वेश्चन नंबर वन है, इसे पूछ रहा व्हाट इज रेशनल नंबर। तो रेशनल नंबर का तो हम पहले ही इसका इंट्रोडक्शन दे चुके हैं, फिर भी हम यहाँ इसका डेफिनेशन लिख दिए। फिर पूछ रहा है give examples of five positive and five negative rational numbers. तो एग्जाम्पल में हम लोग क्या देखेंगे, फाइव पॉजिटिव रेशनल नंबर्स में। इसमें हम लोग क्या देखेंगे कि एग्जाम्पल्स में लिखते हैं, हम लोग खुद इसका एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों हमारे पॉजिटिव में होने चाहिए या दोनों नेगेटिव में। जैसे टू बाई सेवन ये तो मेरा पॉजिटिव में है। अब हम दूसरा एग्जाम्पल लिए minus eight by minus nine. तुम लोग यहाँ कंफ्यूज नहीं हो जाना कि माइनस है तो ये पॉजिटिव नेशनल नेशनल नंबर कैसे हो गया या पॉजिटिव रेशनल नंबर कैसे हो गया। तो हम लोग क्या देखते हैं, minus eight by minus nine ये है ना, इसको यानी न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को यदि हम माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, दोनों को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिए तो क्या हो गया मेरा एट बाई नाइन आ गया ना मेरा पॉजिटिव में, ये मेरा पॉजिटिव फॉर्म में आ गया, इसलिए ये भी मेरा पॉजिटिव फॉर्म है। तुम लोग इसका एग्जाम्पल अपने मन से ही देने का कोशिश करना। और फाइव नेगेटिव रेशनल नंबर, इसका एग्जाम्पल ऐसे देना, न्यूमिनेटर या डिनोमिनेटर में दोनों को एक नेगेटिव फॉर्म में रखना। तो इस तरह से हम लोग कुछ भी एग्जाम्पल दे सकते हैं, बस इतना ध्यान रखना कि एक माइनस में रहे और एक प्लस में। ये मेरा फाइव नेगेटिव रेशनल नंबर्स हो गए। अब इसका आगे क्वेश्चन में कह रहा है, is there any rational number which is neither positive nor negative. क्या एक कोई भी ऐसा रेशनल नंबर है जो ना तो नेगेटिव होता और ना ही पॉजिटिव, उसका नाम बताओ। तो जीरो मेरा एक ऐसा रेशनल नंबर है जो ना तो नेगेटिव है ना ही पॉजिटिव, तो हम लोग इसे लिख दिए। अब इसका क्वेश्चन नंबर टू में देखो क्या बोल रहा है, which of the following are rational numbers, कौन रेशनल नंबर्स हैं। तुम लोगों को इसका डेफिनेशन में थोड़ा ध्यान रखना। हम लोग को क्या है, रेशनल नंबर में इसका जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर है, यहाँ हमारा जो डिनोमिनेटर है वह जीरो नहीं आना चाहिए, डिनोमिनेटर में जीरो नहीं आना चाहिए, मेरा रेशनल नंबर नहीं हुआ, बस इसे ही हमें ध्यान रखना है। इस तरह से क्या हुआ, वन क्वेश्चन नंबर टू का वन टू थ्री फोर जितना भी है एट तक ये हमारे रेशनल नंबर है, क्योंकि सारे के डिनोमिनेटर में डिजिट है। लेकिन इसका नाइन्थ में देखो, क्वेश्चन नंबर टू का जो नाइन्थ है देखो क्या है, वन बाय जीरो, ये हमारा रेशनल नंबर नहीं है क्योंकि यहाँ डिनोमिनेटर मेरा जीरो है। यहाँ क्या है डेफिनेशन में, यह पी बाई क्यू के रूप में है ना, पी बाई क्यू, तो यहाँ क्या कह रहा है, Q is not equal to zero, इस पर हमें फोकस डालना है। तो ये जीरो मेरा क्यू जो है वह जीरो है, इसलिए यह मेरा रेशनल नंबर नहीं हुआ। और इसका टेंथ में देख लो, इसका टेंथ क्या है? ज़ीरो बाय ज़ीरो, ये भी मेरा रेशनल नंबर नहीं है। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर का, find four rational numbers equivalent to each of the following. तो हम क्वेश्चन नंबर सेवन का सेकंड क्वेश्चन पर देख, देख रहे हैं। यहाँ क्या है, माइनस थ्री बाई एट का फोर रेशनल नंबर पूछ रहा है जो कि इक्विवेलेंट में है, माइनस थ्री बाई एट के ही इक्विवेलेंट में रहे। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, इस माइनस थ्री बाई एट को यहाँ लिखें और टू बाई टू से न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को टू बाई टू से मल्टीप्लाई किए और मल्टीप्लाई करने के बाद मेरा फर्स्ट रिजल्ट ये आया। फिर माइनस थ्री बाई एट को फिर से हम क्वेश्चन को ही उतारें और थ्री बाई थ्री से मल्टीप्लाई किए। इसी काम को हम लोग रिपीट करते जाएंगे। माइनस थ्री बाई एट को फोर बाई फोर से मल्टीप्लाई किए, फिर माइनस थ्री बाई एट को फाइव बाई फाइव से, और मल्टीप्लाई करके हम लोग इधर इसे लिखते जाएंगे। तो यही मेरा आ गया minus six by six sixteen minus nine by twenty four. यही मेरा फोर रेशनल नंबर्स हुआ। किसके equivalent, minus three by eight के फोर इक्विवेलेंट रेशनल नंबर्स हुए। ये मेरा क्वेश्चन नंबर सेवन था। अब देखो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, write each of the following as a rational number with positive denominator. Eight का क्वेश्चन है, इसका फर्स्ट लेते हैं हम लोग ट्वेल्व बाई माइनस सेवनटीन। इसमें कह रहा है ये मेरा जो डिनोमिनेटर है ये क्या है मेरा नेगेटिव में, इसे पॉजिटिव में लाने के लिए कह रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये हम लोग क्वेश्चन को उतारेंगे और इसे हम लोग माइनस वन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये मेरा क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेल्व बाई सेवनटीन। अब यही इसे ही कह रहा है पॉजिटिव फॉर्म में लाना, ये मेरा पॉजिटिव फॉर्म में आ गया। अब हम लोग आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन में। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें क्या कर रहा है, express five by eight as a rational number with numerator minus ten. यानी कि यहाँ न्यूमरेटर जो है मेरे पास फाइव है, इसको माइनस टेन लाने के लिए कह रहा है। तो हम लोग क्या देखते हैं, मेरे पास क्या है फाइव, यानी कि कम है टेन से, माइनस टेन यह मेरे पास फाइव बाई एट है, इसे हमें माइनस टेन करना है। तो क्या देखेंगे हम लोग, फाइव बाई एट को यानी फाइव को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि वह टेन आए, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, minus two by minus two, तो क्या हो जाएगा minus ten by minus sixteen. ये जो मेरा हुआ न्यूमरेटर माइनस टेन, यही यहाँ लाने के लिए कह रहा था। तो क्या हो जाएगा, five by eight is equals to minus ten by minus sixteen, ये इसका हो गया। यहाँ जिस तरह से हम लोगों को न्यूमरेटर लाने, न्यूमरेटर करना है इक्वल में, तो हम लोग न्यूमरेटर को देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन में है इसको डिनोमिनेटर को अगर करने के लिए कहेगा तो हम लोग इसके डिनोमिनेटर पर फोकस डालेंगे कि किससे मल्टीप्लाई कर। अगर ये यहाँ फाइव है, ये ज़्यादा का पूछ रहा है, अधिक का इंक्रीज हो रहा है नंबर, तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। और यदि कम का पूछ रहा है, मेरे पास जो ये क्वेश्चन में है उससे यदि कम में पूछ रहा है यानी डिक्रीज हो रहा है, तो हमें डिवाइड करके निकालना पड़ेगा, जो कि नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बतलाएंगे। इसका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में है express minus thirty six by twenty four as a rational number with numerator minus nine, यानी कि ये जो मेरा माइनस थर्टी सिक्स है इसे माइनस नाइन लाना है इसके न्यूमरेटर में। अब हम लोग इसके लिए क्या करेंगे, एक पल के लिए माइनस को हम लोग इग्नोर कर देते हैं, तो मेरा क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स और नाइन। तो यहाँ कह रहा है कि थर्टी सिक्स के जगह पर नाइन लाना है, तो क्या हो रहा है यहाँ डिक्रीज हो रहा है। मेरे पास थर्टी सिक्स था और लाने के लिए कितना है नाइन, तो जब डिक्रीज होगा तो हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, यानी थर्टी सिक्स को किससे डिवाइड करें कि मेरा रिजल्ट नाइन आएगा। तो हम लोग पहले देख लेते हैं थर्टी सिक्स डिवाइड नाइन यानी फोर, थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड करेंगे। अब हम लोग यहाँ इसे सॉल्व करते हैं, minus thirty six divide four by twenty four divide four, ये मेरा हो गया माइनस थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड किए तो मेरा माइनस नाइन आया, और जो न्यूमरेटर को जिससे हम लोग डिवाइड करते हैं वही डिनोमिनेटर में वही डिजिट से डिनोमिनेटर को भी डिवाइड करना है। और इसका फिर प्रोसेस हम लोग करेंगे। माइन-, माइनस थर्टी सिक्स को फोर से डिवाइड किए तो माइनस नाइन, और ट्वेंटी फोर को फोर से डिवाइड किए तो सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर का, फिल इन दी ब्लैंक्स। ये मेरा क्वेश्चन है, यहाँ पर ये इसमें जो ब्लैंक है उसे हमें भरना है इसको सॉल्व करके। तो हम लोग इसको ऐसे उतारते हैं। अब जो यहाँ ब्लैंक है इसे पहला ब्लैंक हम लोग जो x मान लेते हैं। अब क्या करेंगे, बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसको बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से हम लोग सॉल्व करते हैं। तो क्या है, x को फाइव से मल्टीप्लाई किए, x multiply five is equal to minus nine multiply twenty. अब हम लोग क्या किए, x का वैल्यू निकालना है, minus nine multiply twenty by five, इसे हम लोग कैंसिल करेंगे, कितना आ गया, x is equal to nine four zero minus thirty six. यहाँ पे हो गया मेरा माइनस थर्टी सिक्स। अब हम इससे हम लोग minus thirty six by twenty is equal to twenty six by blank है, तो इसी तरह से हम लोग नेक्स्ट ऐसे बनाएंगे ट्वेंटी सिक्स, जो यहाँ ब्लैंक है यहाँ हम लोग अब y मान लेंगे। इसी तरह से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के हेल्प से हम लोग इसे भी भर लेंगे, तुम लोग इसे अब खुद कर लेगा। अब हम लोग देखते हैं next question, question number twenty. ये है मेरा question number twenty, find x such that, इसमें भी x का वैल्यू पूछ रहा है, इसका सेकंड क्वेश्चन लेते हैं। Seven by minus three is equals to x by six. जिस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर एटीन को सॉल्व किए बस उसी तरह से यहाँ भी सॉल्व कर लेना है और x का वैल्यू निकालना है। तो हम लोग लिखेंगे by cross multiplication, by cross multiplication क्या हो जाएगा, X multiply minus three is equal to seven multiply six, x is equals to seven multiply six by minus three. जैसे फोर्टीन बाई माइनस वन आया, फोर्टीन बाई माइनस वन, तो डिनोमिनेटर में हमें माइनस नहीं रहना है, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, माइनस वन से डिनोमिनेटर न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस फोर्टीन बाई वन, इसे हम लोग माइनस फोर्टीन भी कर सकते हैं। ये मेरा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हुआ। जो बाकी क्वेश्चन बचा है तुम लोग बनाना। अब हम लोग आते हैं एक्सरसाइज फोर बी में। फोर बी में हम लोग पहले नंबर लाइन के बारे में कुछ समझ लेते हैं कि नंबर लाइन क्या है। सबसे पहले एक हम लोग लाइन लेते हैं, उसमें कहीं भी हम लोग जीरो एक नंबर लिए हैं। उसके बाद जीरो के बाद यदि हमें वन लेना है, टू लेना है, थ्री लेना है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि ये जीरो से वन का जो डिस्टेंस है वह इक्वल होता है। जीरो से वन, वन से टू, ये सभी इक्वल होता है, टू से थ्री। इसे हम लोग यदि वन को हम लोग को डिनोट करना है तो यह हम मेरा ए से बतलाएंगे, यदि टू को बतलाना है तो बी से, सी थ्री को बतलाना है तो सी से। इसी तरह से हम लोग लेफ्ट साइड में मेरा माइनस वन हुआ, ये मेरा माइनस टू हुआ, ये मेरा माइनस थ्री हुआ। यदि माइनस वन को बतलाना है तो ए डैश लेंगे, माइनस टू को तो बी डैश, और माइनस थ्री को अगर दिखलाना है तो सी डैश। अब हम लोग इस नंबर लाइन में क्या देख रहे हैं, जीरो के राइट साइड में कौन नंबर है मेरे, पॉजिटिव। जीरो के राइट साइड में अगर हम बढ़ते हैं राइट साइड की ओर तो मेरा नंबर्स क्या होता है, पॉजिटिव। और जीरो के यदि हम लेफ्ट साइड की ओर बढ़ते हैं तो मेरा नंबर्स क्या है, सारे नेगेटिव। पॉजिटिव नंबर्स में किसी भी नंबर्स को डिनोट करना है तो हम ए, बी, सी या पी, क्यू, आर, एस किसी भी अल्फ़ाबेटिक नेम से हम लोग इसे डिनोट कर सकते हैं। और जो माइनस का जो है उसे हम लोग ए डैश, बी डैश या सी डैश इस तरह से हम लोग इसे डिनोट कर सकते हैं। अब हम लोग इसके क्वेश्चन में आते हैं।
एक्सरसाइज फोर बी का फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका हम लोग फर्स्ट लेते हैं represent each of the following rational numbers on the number line. इसमें जितने भी क्वेश्चन है उसे हमें नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करना है। इसका फर्स्ट है one by three. One by three को हमें नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करना है। सबसे पहले हम एक नंबर लाइन लिए, उसमें ज़ीरो हम एक नंबर लिए, उसके बाद इक्वल डिस्टेंस में हम लोग जीरो से वन, वन से टू, ये दोनों जो एक दूसरे का जो डिस्टेंस हुआ सभी एक दूसरे के इक्वल है। तो जीरो से वन, वन से टू इसी तरह लिए, उधर प्लस का है मेरा पॉजिटिव और इसके लेफ्ट साइड नेगेटिव को हम लोग लेते हैं ऐसे। तो इस क्वेश्चन में नेगेटिव का ज़रूरत नहीं है, फिर भी हम इसे ले लिए हैं। अब क्या कह रहा है मेरा, क्या है, किसको डिनोट करना है, किसको रिप्रेजेंट करना है, वन बाय थ्री यानी जीरो से वन, जीरो से वन है उसे हमें पहले थ्री भाग में डिवाइड करना है। किसको, जीरो से वन को, जो यहाँ वन है ना उसे ही हम लोग देखेंगे, थ्री भाग में डिवाइड करना है, इक्वल इक्वल में हम लोग डिवाइड करेंगे, इक्वल डिस्टेंस में। ये हो गया। अब ये क्या हो गया मेरा वन बाई थ्री, ये हो गया मेरा टू बाई थ्री, ये हो गया मेरा थ्री बाई थ्री, जिसे हम लोग वन भी कह सकते हैं। अब किसको डिनोट करने बोल रहा है, वन बाई थ्री, यानी यहाँ पे डिनोट करने बोल रहा है। इसे हम लोग पी से जनरली पी से ही डिनोट करते हैं, यही मेरा हो गया। फिर लिख देंगे हम लोग यहाँ P represents the rational number, कितना कितना को रिप्रेजेंट किया, वन बाय थ्री, ये हो गया। अब इसका हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेरा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का इसका थ्री है, सेवन बाय थ्री को हमें नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले देखेंगे ये मेरा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, इसे हम प्रॉपर, इसे हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में लाएंगे। तो कितना हुआ, two whole one by three. इसे ही हमें नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करना है। सबसे पहले हम क्या देखेंगे, टू होल है यानी टू हमको कंप्लीट ले लेना है, जीरो से वन और वन से टू, इसमें इसको हमको कंप्लीट लेना है। और क्या देखें, जो इसका टू से थ्री का जो भाग है, ये टू से थ्री, उसे हमें तीन भाग में बांटना है। इस थ्री भाग में हमको इसे डिवाइड करना है। तो यहाँ से टू से थ्री है, हम थ्री भाग में लिए one by three, two by three और थ्री बाई थ्री, तीन भाग में हम इसे बांट लिए। किस कितना लेना है, वन बाई थ्री, तो हम लिए इसे वन बाई थ्री।
यही मेरा हो गया वन बाय थ्री, इसे हम पी से डिनोट किए तो हम लिखेंगे P represents the rational number seven by three. देखो हमको इस तरह, इसे हम इस तरह से भी अच्छी तरह से समझ सकते हैं। देखो पहले क्या लेना है, ओ पी, ओ पी है मेरा, तो ओ पी कैसे आया, O A plus O B plus P B, नहीं बी पी, क्या आया, O P is equals to क्या क्या आया, यहाँ से यहाँ O A plus O B plus B P. O A कितना है मेरा वन, तो हम यहाँ वन लिखें। ए बी कितना है वन, तो यहाँ भी हम वन लिखें। और बी पी कितना है one by three, one by three, ये हुआ। अब इसे हम सॉल्व करते हैं, वन को वन साइड के टू और वन बाई थ्री, इसे हम अगर सॉल्व किए तो क्या हुआ थ्री। इसका जो तुम लोग ऐड करता है फ्रैक्शन वाला, उसी हम लोग प्रोसेस से आए तो मेरा क्या निकल गया सेवन बाय थ्री, इसके इक्वल ये हो गया हमारा। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, arrange the following rational number in ascending order. Ascending order में हमें लाना है। इसका हम लोग क्वेश्चन नंबर टू समझ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन तुम लोग अपने प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ा था, इसीलिए हम इसका सेकेंड वाला देख रहे हैं। क्या है क्वेश्चन में, minus three by four, five by minus twelve, minus seven by sixteen और nine by minus twenty four. इसे हम हमें क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर में सजाना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जित, जिस, जिस फ्रैक्शन, जिस रेशनल नंबर के डिनोमिनेटर में माइनस है उसे हम प्लस में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है। तो क्या है मेरा, ये तो सही है। अब फाइव बाय माइनस ट्वेल्व है, इसे हम माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि इस माइनस को हमें हटाना है। तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस फाइव में है तो फाइव को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव आया, और माइनस ट्वेल्व को माइनस वन से मल्टीप्लाई किए तो ट्वेल्व आया, ये हो गया। इसी तरह से हम nine by minus twenty four को भी माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी मेरा इसका डिनोमिनेटर में जो माइनस था वह कन्वर्ट हो गया प्लस में। अब मेरा क्या आया, माइनस थ्री बाई फोर, फिर माइनस फाइव बाई ट्वेल्व, ये वल ये जो निकाले हम, और माइनस सेवन बाई सिक्सटीन और minus nine by twenty four, ये मेरा आया। अब क्या करना है, सबके डिनोमिनेटर को यानी फोर, ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर का हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे। हम लोग एलसीएम निकाल लिए, कितना आया फोर्टी एट। अब क्या करना है, इस नंबर को हम यहाँ उतारें, माइनस थ्री बाई फोर। अब जो ये मेरा डिनोमिनेटर फोर है, इस फोर को हम कितना से मल्टीप्लाई करें कि फोर्टी एट लाना है, यानी सारे के जो जितने भी नंबर्स हैं ये मेरा फोर, ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर के डिनोमिनेटर को हमें फोर्टी एट करना है, एलसीएम के इक्वल ही करना है। तो क्या करेंगे, माइनस थ्री बाई फोर है तो फोर को फोर्टी एट के इक्वल करना है, तो हम कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको निकालने के लिए आराम से एलसीएम का फोर्टी एट, ये जो फोर है मेरा, इसको डिवाइड कर देंगे फोर से, कितना आया ट्वेल्व। इसी, इस ट्वेल्व से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी माइनस थ्री बाई फोर ये उतारे हम और ट्वेल्व बाई ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा इतना आएगा। अब क्या है second, minus five by twelve ये लिए। अब इस ट्वेल्व को भी हमें न्यूमरेटर जो है ट्वेल्व, इसे भी हमें फोर्टी एट करना है, तो क्या है फोर्टी एट फोर आया, फोर्टी एट एलसीएम का जो फोर्टी एट है उसे ट्वेल्व से हम डिवाइड किए, फोर आया। उसी फोर से हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करना है, तो ये मेरा हम डिवाइड मल्टीप्लाई किए, माइनस फाइव बाई ट्वेल्व को फोर बाई फोर से मल्टीप्लाई किए तो मेरा कितना आ गया minus twenty by forty eight. इसी तरह से हमें इसका भी करना है माइनस सेवन बाई सिक्सटीन को, तो सिक्सटीन को भी हमें फोर्टी एट करना है। इसी तरह से तुम लोग कर लेगा minus nine by twenty four, ये हम कर लिए। अब हमें देखना है क्या है माइनस थर्टी सिक्स, इसमें क्या देख रहे हैं सभी का मेरा डिनोमिनेटर सेम है, forty eight, forty eight, forty eight और फोर्टी एट। अब हमें इसमें असेंडिंग ऑर्डर में सजाना, सबसे पहले किस नंबर को लिखेंगे स्मॉलर। तो हम लोग क्या कहते हैं नेगेटिव में जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाता है नेगेटिव में उसका वैल्यू कम होते जाता है। तो क्या है इसमें सबसे कम वैल्यू वाला कौन है, एक है minus thirty six, minus twenty, minus twenty one, minus eighteen. तो इसमें सबसे स्मॉलर कौन है माइनस थर्टी सिक्स, तो हम लिखते हैं minus thirty six by forty eight. उसके बाद minus twenty one by forty eight, फिर क्या minus twenty by forty eight, फिर minus eighteen by forty eight. अब इसको देख के हमें इधर का लिखना है minus three by four, minus thirty six by forty eight किसका वैल्यू है माइनस थ्री बाई फोर। उसके बाद क्या है minus twenty one by forty eight, तो minus twenty one by forty eight तो क्या है minus, minus seven by sixteen, तो ये हो गया माइनस सेवन बाई सिक्सटीन। फिर क्या है Minus twenty by forty eight, इसका वैल्यू क्या है? माइनस फाइव बाई ट्वेल्व। तो हम लोग को देखना है माइनस फाइव बाई ट्वेल्व को हम लोग इसमें कन्वर्ट किए थे फाइव बाई माइनस ट्वेल्व, तो हमें इसी को लिखना है फाइव बाई माइनस ट्वेल्व। फिर क्या है? Minus eighteen by forty eight, तो minus fourteen by forty eight इसका क्या हो जाएगा? Minus nine by twenty four. तो इसको भी हम लोग माइनस वन से क्वेश्चन में ही यहाँ किए थे, तो इसका मेन क्वेश्चन क्या हो जाएगा? Nine by minus twenty four, यही लिखना है इसे, यही मेरा असेंडिंग ऑर्डर में हुआ। इसी तरह से डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर तुम लोगों को सजाना है, सारा प्रोसेस यही रहेगा हमारा, बस इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले हम जो ग्रेटर रहेगा, ग्रेटर नंबर उसे ही हमें पहले लिखना है, ये मेरा बन जाएगा। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। हम लोग अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट में, इसमें find five rational numbers between minus three and minus two, यानी माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में फाइव रेशनल नंबर्स पूछ रहा है। तो देखो पहले हम लोग उतारे माइनस थ्री, तो माइनस थ्री बाई वन लिखे, हम लोग वन डिनोमिनेटर में वन लिख सकते हैं। इसको सिक्स बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस कितना आ गया, सिक्स थ्री से eighteen, minus eighteen by six. इसे यदि हम लोग कैंसिल करते हैं तो माइनस थ्री आ गया, ये इसके इक्वल है। इसी तरह से माइनस टू को हम लोग लेते हैं, माइनस टू बाई वन, इसको भी सिक्स बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आया, माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स। इसको यदि हम कैंसिल किए तो कितना आया, माइनस टू। अब हम लोग क्या लेते हैं, माइनस एटीन बाई सिक्स से स्टार्ट करते हैं, माइनस एटीन बाई सिक्स, फिर हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे, minus seventeen by six, minus sixteen by six, minus fifteen by six, minus fourteen by six, minus thirteen by six और माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स। यहाँ, यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ आके हम लोग रुक जाएंगे। अब क्या देखते हैं, माइनस एटीन बाई सिक्स को इसे कैंसिल किए कितना आ गया, माइनस थ्री, और ये उतार लिए minus sixteen by six, minus नहीं माइनस सेवनटीन बाई सिक्स, उसके बाद माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स, इसे हम कैंसिल करके यानी इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में या लोवेस्ट टर्म में लाते हैं तो कितना टू से इसे हम डिवाइड करके करते हैं तो कितना आ जाएगा माइनस एट बाई थ्री। इसको लोवेस्ट टर्म में, सबको जहाँ तक लोवेस्ट टर्म में हो वहीं लोवेस्ट टर्म ही लिखना है। माइनस फिफ्टीन बाई सिक्स, इसका लोवेस्ट टर्म हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू। फिर माइनस फोर्टीन बाई सिक्स, इसका कितना हो जाएगा माइनस सेवन बाई थ्री, ये हुआ। फिर ये माइनस थर्टीन बाई सिक्स, ये लोवेस्ट टर्म में ही है, और माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स ये हो जाएगा माइनस टू। अब क्या देखना है, माइनस थ्री और माइनस टू, ये तो मेरा क्वेश्चन में ही है, इसको छोड़कर हम लोग यहाँ से यहाँ उतारेंगे, यही हो गया मेरा माइनस थ्री से लेके माइनस टू का फाइव रेशनल नंबर, जैसे one two three four five, ये हो गया मेरा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन। क्या है? Find five rational numbers between minus three by five and minus one by two. इसके और इसके बीच के रेशनल नंबर को हमें पता लगाना है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फाइव और टू का एलसीएम निकालते हैं। LCM of five and two is equals to ten. अब हम लोग क्या करते हैं, माइनस थ्री बाई फाइव, जैसे हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में पढ़े थे ना कि एलसीएम के बराबर हमें इसके डिनोमिनेटर को करना है, तो वैसे यहाँ करेंगे माइनस थ्री बाई फाइव है तो फाइव को हमें इसके एलसीएम के इक्वल करना है, तो क्या करेंगे, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों को। ये हो गया। इसे हम जब करते हैं तो मेरा रिजल्ट कितना आया, माइनस सिक्स बाई टेन। अब इस माइनस सिक्स बाई टेन को हम फिर से नंबर लाने के लिए हम सिक्स बाई सिक्स से फिर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो कितना आ गया, माइनस सिक्स बाई टेन को सिक्स बाई सिक्स से मल्टीप्लाई किए तो minus thirty six by sixty आया। अब इस माइनस वन बाई टू को हम फिर लिखें, यहाँ भी डिनोमिनेटर को एलसीएम के इक्वल करना है, तो मेरे पास डिनोमिनेटर टू है और एलसीएम मेरा टेन है, तो फाइव से मल्टीप्लाई किए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को, तो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव बाई टेन। अब इस माइनस फाइव बाई टेन को जो यहाँ सिक्स बाई सिक्स से मल्टीप्लाई किए हैं वही सिक्स बाई सिक्स से इस माइनस फाइव बाई टेन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया मेरा, माइनस थर्टी बाई सिक्सटी। अब क्या करेंगे, minus thirty six by sixty से स्टार्ट करते हुए नंबर्स को लेते हुए हम माइनस थर्टी बाई सिक्सटी तक लिखेंगे, मतलब minus thirty six by sixty, minus thirty five by sixty, minus thirty four by sixty, इसी तरह करते हुए माइनस थर्टी बाई सिक्सटी तक लिखेंगे। अब क्या लिखना है, five rational number between minus three by five and minus one by two, यहाँ का लिखना है। इसका फर्स्ट और लास्ट हम लोग नहीं लिखेंगे क्योंकि इसे यदि सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा, minus three by four, minus three by five, और इसको यदि सॉल्व करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, माइनस टू बाई नहीं माइनस वन बाई टू, जो कि मेरा क्वेश्चन में ही है। फर्स्ट और लास्ट को छोड़कर बाकी यहाँ से यहाँ, यही मेरा फाइव रेशनल नंबर हुआ। ये तुम लोग का फोर भी करवा चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका नेक्स्ट एक्सरसाइज चलेंगे। तुम लोग अपना इसका प्रैक्टिस करेगा, जो भी दिक्कत होगा तुम लोग व्हाट्सअप से या ऑनलाइन क्लास से पूछ सकता है।